नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। Madhya Pradesh विधानसभा की कार्रवाई दूसरे दिन जब शुरू हुई, फिर से वही हंगामे का दौर। और इस हंगामे के बीच सबसे बड़ी बात यह है कि Madhya Pradesh विधानसभा की कार्रवाई कल तक के लिए स्थगित कर दी गई। ये कार्रवाई इसलिए स्थगित की गई क्योंकि जिस तरह से खींचतान चल रही थी विधानसभा के अंदर, तमाम बड़े मुद्दे हैं जिनको लेकर विपक्ष सदन पहुंचा है और दो बार पहले कार्रवाई स्थगित की गई। विधानसभा की कार्रवाई कल तक के लिए अब स्थगित कर दी गई है। गोविंद सिंह ने कहा, पुलिस ने एमएलए की कॉलर पकड़ी है। बड़ी बात है, Madhya Pradesh विधानसभा में दूसरे दिन कार्रवाई जब शुरू हुई और इस कार्यवाही के शुरू होते ही हंगामा शुरू हो गया। मंत्री गोपाल भार्गव और पूर्व मंत्री बाला बच्चन के बीच तीखी नोकझोंक हुई। नेता प्रतिपक्ष गोविंद सिंह ने भाजपा विधायक पर कांग्रेस विधायक के साथ धक्का मुक्की करने और मारपीट का आरोप लगाया। इस पर गृहमंत्री बोले कि हमारे विधायक की कॉलर पकड़ी गई, यह सहन नहीं करेंगे। गोविंद सिंह ने कहा कि यह तानाशाही है, ये सदन नहीं चलाना चाहते। इस पर नरोत्तम मिश्रा बोले कि ये बाहर जाकर गाल बजाते हैं, फिर शोर शराबे के बीच दोपहर पौने एक बजे विधानसभा की कार्रवाई गुरुवार तक के लिए स्थगित कर दी गई है। आपको बता दें कि कांग्रेस ने यह आरोप लगाया कि बीजेपी विधायक ने आदिवासी विधायक की कॉलर पकड़ी है। कांग्रेस के विधायक नारेबाजी करते हुए तख्तियां लेकर सदन के भीतर जाने की कोशिश कर रहे थे, उन्हें पुलिस जवानों ने रोका। कांग्रेस विधायक ने आरोप लगाया कि पुलिस ने बदतमीजी की और उनकी कॉलर पकड़ी, जिसके बाद सदन में जमकर हंगामा हुआ। नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह ने कहा, बीजेपी विधायक उमाकांत शर्मा ने हमारे आदिवासी विधायक पांचीलाल मेढ़ा की कॉलर पकड़ी और उन्हें धक्का दिया है। इस बात को लेकर विपक्ष और गृह मंत्री के बीच तीखी बहस हुई। गृह मंत्री ने कहा, हमारे विधायक की कॉलर पकड़ी गई है, यह सहन नहीं करेंगे। विधानसभा अध्यक्ष ने मामले की जांच कराकर दो दिन में रिपोर्ट सदन में पेश करने को कहा है। हंगामा देखते हुए अध्यक्ष के कक्ष में आकर विपक्ष के विधायकों से बात करने को कहा है। आपको बता दें कि कार्रवाई जब शुरू हुई थी उसके बाद ही भूपेन्द्र सिंह, मंत्री भूपेन्द्र सिंह ने कहा था कि पहले मुख्यमंत्री जी को अपनी बात कहने दें। इस पर विधायक कुणाल चौधरी बोले, ये चर्चा से क्यों भाग रहे हैं, बच्चों का निवाला गिद्ध की तरह खा गए। इस पर नेता प्रतिपक्ष बोले, स्थगन और नियम एक सौ उनतालीस के तहत चर्चा कराई जाए, सदन को गुमराह नहीं किया जाए। इस पर मंत्री गोपाल भार्गव फिर उतरे, उन्होंने प्रश्नकाल हो जाने दीजिए ये भी कहा, इसके बाद चर्चा की जाएगी। प्रश्नकाल में पोषण आहार के मुद्दे को छोड़कर अन्य विषय पर वक्तव्य दें। इस पर सीएम बोलने के लिए उठे तो विपक्ष ने हंगामा कर दिया। उन्होंने कहा, मैं इस विषय पर सारी स्थिति स्पष्ट करने का मैंने प्रयास किया है, चर्चा से भागने का प्रश्न ही उत्पन्न नहीं होता। तब नेता प्रतिपक्ष बोले कि सदन रोककर पहले स्थगन प्रस्ताव पर चर्चा कराई जाए। कुल मिलाकर एक तो कम दिन का सत्र है और जिस तरह की परिस्थितियाँ हैं, जिस तरह के हालात हैं और जिस तरह की खींचतान सदन के अंदर चल रही है, बड़ी बात यह है कि बड़े मुद्दे हैं मध्य प्रदेश के। और जिस तरह से ये पूरा वाकया हुआ, नोकझोंक हुई, कांग्रेस विधायक हिना कांवरे और मंत्री भारत सिंह कुशवाहा के बीच भी नोकझोंक हुई, नेता प्रतिपक्ष गोविंद सिंह ने उसमें भी कहा कि कांग्रेस विधायक मनोज चावला को पुलिस ने पटका है, आदिवासी विधायक पांचीलाल मेढ़ा को भी रोका गया और ये तमाम मुद्दे आरोप प्रत्यारोप के दौर सदन में चलते रहे। कल तक के लिए कार्रवाई स्थगित कर दी गई है। वैसे भी ये कार्रवाई 17 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आने के पहले जो बैठकें हैं वो 16 तक ही कंप्लीट करनी है। इतना छोटा सत्र और ये हंगामा, मध्य प्रदेश के तमाम बड़े मुद्दे हैं, स्वास्थ्य व्यवस्था, सुरक्षा, कानून व्यवस्था, एनसीआरबी की रिपोर्ट, तमाम चीजें हैं सामने। और हालात ये हैं कि चौतरफा जिस तरह की चीजें हो रही हैं और जिस तरह से मध्य प्रदेश में क्राइम का रेशियो बढ़ा है, तमाम मुद्दों पे बात होनी थी। इतना छोटा सत्र, आखिर सत्र, बड़ा सत्र क्यों नहीं बुलाया जा रहा है? आखिर क्यों ऐसी परिस्थिति निर्मित हो रही है कि मध्य प्रदेश में सदन की कार्रवाई नहीं चल पा रही है? विपक्ष का हंगामा, विपक्ष तमाम किसानों के मुद्दे, डैम का घोटाला, उसके साथ पोषण आहार का घोटाला, सारे मुद्दों को लेकर सदन में चर्चा चाहता है। लेकिन उससे इतर जो खींचतान चल रही है, गर्भगृह में पहुँच रहे हैं, हंगामा जो हो रहा है, उससे जनहित के मुद्दों पर भी असर पड़ रहा है। हंगामे के बीच जब यह कार्रवाई कल तक के लिए स्थगित की गई है, इसमें गो, नेता प्रतिपक्ष गोविंद सिंह बोले कि मुझे एक उदाहरण दे दीजिए, पहले कभी स्थगन के पहले चर्चा हुई हो। इस पर कांग्रेस विधायक जीतू पटवारी ने कहा जो 15 स्थगन प्रस्ताव लगे हैं उस पर चर्चा करा लीजिए, इसके बाद मुख्यमंत्री की बात सुन लेंगे। ये आरोप प्रत्यारोप के दौर हैं और जिस तरह के हालात हैं उससे स्पष्ट हो रहा है कि मध्य प्रदेश के तमाम बड़े मुद्दे सदन में चर्चा के लिए जा ही नहीं पा रहे हैं और सदन की कार्रवाई लंबे समय तक चले यह भी बहुत जरूरी है। कमलनाथ ने कहा है कार्रवाई शुरू हुई तो कमलनाथ बोले अभी भूपेन्द्र सिंह ने भूपेन्द्र सिंह ने जिक्र किया, मैं संसदीय कार्य मंत्री रहा हूं, आपको बता दूँ कि मैं काफी समय तक संसदीय कार्य मंत्री रह चुका हूं, मुझे सबसे ज्यादा इसकी जानकारी है। पंद्रह स्थगन प्रस्ताव लगे हैं, या तो आप स्थगन प्रस्ताव स्वीकार करें। इस पर सीएम बोले कमलनाथ संसदीय ज्ञान के बड़े जानकार हैं, क्या सरकार को यह हक नहीं कि बड़ी घटना को लेकर भ्रम फैलाया जा रहा है तो सरकार अपनी बात रख सके? मैं अपनी बात को वक्तव्य के माध्यम से स्पष्ट करना चाहता हूं। सीएम बोले मेरे वक्तव्य के बाद नेता प्रतिपक्ष बोले हम जवाब देंगे, चर्चा से कोई नहीं भाग रहा है। सरकार पर आरोप है कि चर्चा से भाग रहे हैं।
सदन के अंदर ये आरोप लगा कि कांग्रेस विधायक के साथ झूमा झटकी की गई, धक्का दिया गया, मारपीट की गई, बीजेपी विधायक पर आरोप लगाया गया और ये कांग्रेस ने कहा कि हमारे आदिवासी विधायक के ऊपर इस इस तरह का कृत्य किया गया। आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है। सदन कैसे चलेगा, किन एजेंडों पे बात होगी, कितनी बैठकें होंगी, क्या कुछ होगा, सब कुछ साफ होता जा रहा। कहीं ऐसा तो नहीं कि बस खाना पूर्ति हो रही, क्योंकि Madhya Pradesh के तमाम बड़े मुद्दे और उन मुद्दों पर कब बात होगी, सबको इसी चीज का इंतजार है। और इंतजार इसलिए भी है क्योंकि अब अगले साल जब चुनाव है, सदन में तमाम बड़े मुद्दों पर चर्चा होना बेहद जरूरी है और विपक्ष आक्रामक है और अभी तक की जो स्थितियां हैं वो साफ तौर पे समझ में आ रही हैं कि सदन में आर पार की लड़ाई लड़ने के लिए कांग्रेस भी तैयार है। अब देखना है कि कल जब सदन शुरू होगा किस मुद्दे पर बात होगी। हंगामेदार रहने के आसार पूरी तरह से हैं और अगर यही हंगामा चलता रहा, चर्चा नहीं हुई, सरकार ने जवाब नहीं दिया, विपक्ष ने कोऑर्डिनेट नहीं किया, तमाम चीजें हैं, तो शायद मुश्किल होगी कि Madhya Pradesh के मुद्दों पर बात हो पाए। तो सदन की कार्रवाई फिलहाल कल तक के लिए स्थगित कर दी गई है। बहुत बहुत धन्यवाद।